लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ जूड़े रहने के लिए न्यूस 29 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार स्वागत आप सबीका न्यूस 29 इंडिया में मैं हूँ आपके साथ प्रियाश शर्मा प्रधान मंत्री नरेंद मोधी ने कहा कि सभी की तरफ से सुझावाए हैं कि लॉक्टाउन को बढ़ाया जाए सभी की सुझावाँ को धियान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है कि लॉक्टाउन को तीन मई तक के लिए बढ़ाया जाएगा सबी लोग अनुशासन के साथ घर में रहें प्रधान मंत्री नरेद मोधी ने कहा कि अगले एक सफता में कोरोना के खिलाफ लड़ाई में 14 और जादा बढ़ाई जाएगी 20 अपरेल तक हर्थाने हर जिले हर राजिको बारी की से परखा जाएगा लोग डाउन का कितना पालन हो रहा है इसका मोल्यांकन किया जाएगा जो सफर होंगे जो होट्सपर्ट नहीं बढ़ने देंगे वहाँ पर 20 अपरेल से कुछ जरूरी चीज़ों में चूट की अनुमती दी जा सकती है लेकिन याद रखिये यह अनुमती सशर्थ होगी लोग डाउन के नियम अगर तूटते हैं तो सारी अनुमती तुरंत वापस ले ली जाएगी इस वरान पी-म ने देशवासियों से साथ बड़ी अपील की है जिसमें उन्होंने बुजर्गों का खयाल रखने लोग डाउन, सोशल डिस्टेंस का ध्यान रखने मास्क का उपयोग करने और गर्म पानी सही तन्य चीजों का सेवन करने की बात कही पिये मोदी ने आरुग्य सेतु एप डाउनलोड करने के लिए गरीब परिवार की सेवा करने के लिए किसी भी कर्मचारी को नौकरी से नहीं निकालने और कोरोना वारियोर्स का खयाल रखने और सम्मान करने की बात कही है ब्यूर रिपोर्ट न्यूस 29 इंडिया सारे सुजावों को ध्यान में रखते हुए ये तै किया गया है कि भारत में लॉकडाउन को अब मैं तक हम सभी को हर देशवासी को लॉकडाउन में ही रहना होगा इस दौरान हमें अनुशाशन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं मेरी सभी देशवासियों से ये प्रार्थना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी किमत पर नए एक शेत्रों में फैलने नहीं देना है स्थानिय स्तर पर अब एक भी मरीज बढ़ता है तो ये हमारे लिए चिंता का विशे होना चाहिए कहीं पर भी कोरोना से एक भी मरीज की दुखद मृत्य होती है तो हमारी चिंता और बढ़नी चाहिए और इसलिए हमें होट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी जादा बहुत जादा सतक्ता बरतनी ही होगी जिन स्थानों के होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका है उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी कठोर कदम उठाने होगे नए होट स्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता में कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और ज्यादा बढ़ाई जाएगी 20 एप्रिल तक हर कस्बे हर थाने हर जिले हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा बहां लॉकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस खेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो खेत्र इस अगनी परिक्षा में सफल होंगे जो अपने अहां होट स्पॉर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट स्पॉर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहां पर बीस अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुट्चाट दी जा सकती है लेकिन याद रखे ये अनुमती सवशर्ट होगी बहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे लोकडाउन के नियम अगर तूरते हैं और कोरोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंत वापिस ले ली जाएगी और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है लागतार खबर खलिए बने रही है नियूस ट्रेंटिनान इंडिया के साथ एक देश सारी प्रदेश किस दोर存 लापने है दोरstiने और खलिए